मतदान कराने गए कर्मी की मॉर्निंग वॉक से लौटते हुई मौत, हार्ट अटैक से मौत की आशंका। भागलपुर जिला के पीरपैंती में कल सोमवार को नौवें चरण का चुनाव है। इस चुनाव के लिए चुनाव कराने गए कर्मी की असामयिक मौत हो गई। बताया जा रहा है कि उनकी मौत हृदयाघात से हुई होगी, क्योंकि वे शरीर से तो हिष्ट-पुष्ट थे। हालांकि इस संबंध में पीरपैंती थाना प्रभारी से पूछे जाने पर उन्होंने कहा कि पोस्टमार्टम रिपोर्ट आने के बाद ही मौत के कारणों का पता चल पाएगा। इस संबंध में पूछे जाने पर कहलगांव एसडीओ ने बताया कि इलेक्शन कमीशन का जो रूल है उसके तहत उनको सरकारी लाभ पंद्रह लाख रुपए मिलेगा। घटना की जानकारी मिलते ही कहलगांव एसडीओ मधुकांत, एसडीपीओ सुधीर कुमार सिंह, डीसीएलआर सहित अन्य अधिकारी घटनास्थल पर पहुंचे। बताया जा रहा है कि मृतक दरभंगा जिला के मनीगाछी थाना क्षेत्र के कवेत सकरी निवासी राजकुमार मंडल था। बताया गया है कि राजकुमार मंडल वर्तमान में लालबाग में रहते थे। वे तिलका मांझी भागलपुर विश्वविद्यालय में चतुर्थ वर्गीय कर्मचारी थे। उन्हें पंचायत चुनाव में पीरपैंती ड्यूटी के लिए भेजा गया था। उनके सहयोगियों ने बताया कि वे आज सुबह टहलने के लिए गए थे। मॉर्निंग वॉक से लौटते ही उन्होंने सीने में दर्द होने की बात कही। यह सुनते ही हम लोगों ने तुरंत उन्हें एम्बुलेंस से रेफरल अस्पताल पीरपैंती ले गए, जहां डॉक्टरों ने उन्हें मृत घोषित कर दिया। अपडेट मीडिया के लिए बिहार के भागलपुर से अतीश दीपंकर की रिपोर्ट।